हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूनम, स्वागत करती हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Point में एक नए वीडियो के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी ने यहाँ पे थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि मैंने यह वीडियो किस टॉपिक पे बनाई है। तो फ्रेंड्स, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और आप लोग को बताती हूँ कि मैंने यह वीडियो किस टॉपिक पे बनाई है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR Technician की 641 पदों की वैकेंसी के बारे में। तो फ्रेंड्स, ICAR Technician के बारे में संपूर्ण जानकारी के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें और इस वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें। तो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि ICAR Technician की 641 पदों की वैकेंसी जो है वो दिसंबर 2021 में या आ चुकी थी, यानी कि उस वैकेंसी का फॉर्म फिल होना दिसंबर 2021 में स्टार्ट हो गया था, यानी कि उस वैकेंसी जो है आपकी दिसंबर 2021 के लास्ट वीक में आ चुकी थी। फिर फ़िलहाल उसकी डेट को जो है एप्लीकेशन डेट को बढ़ाकर 20 जनवरी 2022 तक कर दिया गया था। पहले उसकी एप्लीकेशन की लास्ट डेट जो थी वो 10 जनवरी 2022 तक थी, लेकिन बाद में उसकी एप्लीकेशन डेट को बढ़ाकर 20 जनवरी 2022 तक कर दिया गया था। और आप लोग का जो है एडमिट कार्ड भी आने वाला था, वो भी आने वाला था बीस उसके एग्ज़ाम को भी जो है जो 25 से 5 मार्च के बीच में होने वाला था, फाइनली उसके एग्ज़ाम को भी पोस्टपोन कर दिया गया था। तो फ़िलहाल आप लोग का जो दोबारा एग्ज़ाम हुआ था वो 28 फरवरी से 5 मार्च के बीच में कंडक्ट करा लिया गया था और अगले एक सप्ताह के अंदर ही आप लोग की जो है आंसर की को भी प्रोवाइड कर दिया गया था। तो फ्रेंड्स, जितने भी लोगों ने ICAR Technician का एग्ज़ाम दिया हुआ है वे फाइनली अपने आंसर की का भी मिलान कर चुके होंगे कि उनके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और कितने नहीं। अब वे फाइनली इंतज़ार कर रहे हैं कि उनका ICAR Technician की 641 पदों की जो वैकेंसी थी उन्होंने उसका एग्ज़ाम दिया हुआ था, फाइनली उसका जो है रिज़ल्ट जो है आखिर कब तक आएगा। तो फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग के लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ी अपडेट और खुशखबरी निकल के आ चुकी। फाइनली आप लोग का जो है रिजल्ट जो है वो जल्द ही जारी होने वाला है, यानी कि फ्रेंड्स फाइनली आप लोग का जो है इंतज़ार जो है ख़त्म होने वाला है और आप लोग का जो है रिजल्ट वो जल्द ही जारी होने वाला है। तो फ्रेंड्स आप लोग को बता दें कि आप लोग के जो रिजल्ट की एक्सपेक्टेड डेट थी उसको भी लगातार पोस्टपोन किया जा रहा है। अब आप लोग के एग्ज़ाम की जो है रिज़ल्ट की डेट को जो है वो 10 से 15 अप्रैल के बीच में कर दिया गया। यानी कि फ्रेंड्स अब आप लोग के एग्ज़ाम के रिज़ल्ट की जो आने की चांसेस थी वो 10 से 15 अप्रैल के बीच में आप लोग का जो है रिज़ल्ट जो है आ सकता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि आप लोग अपना रिज़ल्ट में नेम कैसे चेक करेंगे और उसका रिज़ल्ट जो है कैसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स इसके लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के भी आई है कि आप लोग सबसे पहले उसमें क्या करेंगे। तो फ्रेंड्स इसके लिए सबसे पहले आप लोग को आईसीआर की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। वहाँ पर आप लोग को रिजल्ट को जो है दिखाया जाएगा, यानी कि फ्रेंड्स वहाँ पर ICAR Technician के रिजल्ट के लिंक को जो है एक्टिवेट कर दिया जाएगा और उस लिंक पर क्लिक करके आप अपना रिज़ल्ट और नेम जो है दोनों चेक कर सकते हैं, वो भी अपने रोल नंबर को फिल करके। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि फाइनली आप लोग का आखिर कट ऑफ कितना कम जा रहा है, आखिर क्या वजह है कि आप लोग के जो है कट ऑफ इतना कम जा रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके लिए भी बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के सामने आ चुकी है कि आखिर इस बार कितने कम से कम नंबर वालों का भी सिलेक्शन हो रहा है। यानी कि फ्रेंड्स अगर आप ने सत्तर नंबर के तक स्कोर किया हुआ है तो फाइनली आप लोग का जो है सिलेक्शन होना एकदम तय है कि आप लोग का जो है सिलेक्शन होना एकदम तय है। तो फ्रेंड्स फाइनली आज जो है बात करते हैं कि आप लोग का मेन टॉपिक जो है कि आप लोग का आखिर रिजल्ट जो है कब तक आएगा। तो फ्रेंड्स अभी तक जिस तरीके से आप लोग के एग्ज़ाम की डेट को पोस्टपोन किया गया था, फॉर्म फिल करने की डेट को पोस्टपोन किया दिया गया था, मतलब आगे बढ़ा दिया गया था, उसी प्रकार आप लोग को जो है रिजल्ट को भी है जो है उसकी भी डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। अब फ़िलहाल आप लोग का रिजल्ट जो है वो दस अप्रैल से पंद्रह अप्रैल के बीच में आने की पूरी की पूरी चांसेस बताए जा रहे हैं। यानी कि फ्रेंड्स अब आप लोग का एग्ज़ाम के ICAR Technician का रिजल्ट जो है वो दस से पंद्रह अप्रैल के बीच में बताया जा रहा है कि आप लोग का आएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग को यह जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी के साथ फ्रेंड्स हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Exam Point के साथ। Thanks for watching this video.